हेलो दोस्तों, Akku-Gyan Tak में आपका स्वागत है। मैं Pooja Pandey आप सबके लिए एक बार फिर से लेके आई हूँ बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। चले हम अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भोजन का अनिवार्य अवयव है। हमारा ऑप्शन है ग्लूकोज, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या सेलुलोज। यहाँ पे सही आंसर है कार्बोहाइड्रेट। भोजन का अनिवार्य अवयव कार्बोहाइड्रेट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? ऑप्शन है प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट या जल। यहाँ पे सही ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में ईंधन का काम करता है। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, कैप्सूल का आवरण बना होता है प्रोटीन का, अंडे के छिलके का, सेलुलोज का या स्टार्च का। सही ऑप्शन है स्टार्च का। मुलायम जल कैप्सूल का आवरण स्टार्च और कठोर जल कैप्सूल का आवरण सेलुलोज का बना होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहद का प्रमुख घटक है। ऑप्शन है ग्लूकोज, सुक्रोज, माल्टोज, फ्रक्टोज। हमारा सही ऑप्शन है फ्रक्टोज। शहद एक प्रमुख घटक फ्रक्टोज है। लैक्टोज प्राकृतिक शर्करा है और यह एक कार्बोहाइड्रेट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? ऑप्शन है लैक्टोज, सेलुलोज, माल्टोज या ग्लूकोज। हमारा सही आंसर है ग्लूकोज। ग्लूकोज तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है। यह एक मोनोसैकेराइड शर्करा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहद में मुख्यतः होते हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या विटामिन। शहद में मुख्यतः घटक कार्बोहाइड्रेट होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन या खनिज लवण। सही आंसर है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है और यह मानव शरीर के लिए वही और हमारे मानव शरीर के लिए वही भोजन अनिवार्य होता है जिसमें हमारे कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, खनिज, विटामिन मात्रा उपलब्ध हो। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है शुगर में, स्टार्च में, ग्लूकोज में या ग्लाइकोजन में। सही ऑप्शन है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन ग्लूकोज एक बहुउद्देशीय पॉलीसेकेराइड है जो मनुष्यों, जानवरों, कवक और बैक्टीरिया में ऊर्जा भंडारण का कार्य करती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलीट को निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? ऑप्शन है वसा, विटामिन, प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट। यहाँ पे सही आंसर है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। मानव शरीर के लिए वही भोजन लाभदायक है जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, ये सब चीज़ें जरूरी होती हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का कारण होता है ऑक्सीजन की आपूर्ति में कमी, पेशी तंतु की थोड़ी बहुत टूट-फूट, ग्लूकोज का अवक्षय, लैक्टिक एसिड का संचय। यहाँ पे सही आंसर है लैक्टिक एसिड का संचय। लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य करने के बाद मांसपेशियां थक जाती हैं और इनकी आकुंचन क्षमता क्षीण हो जाती है। लगातार करने पर ऑक्सीजन की कमी होती है, लैक्टिक एसिड अम्ल के एकत्र होने की अंकुचन क्षमता प्रभावित हो जाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है एच जी एम एम में, मिलीग्राम के प्रति डेसीलीटर में, भाग प्रति मिलियन में या फिर ग्राम प्रति लीटर में। यहाँ पे सही आंसर है मिलीग्राम के प्रति डेसीलीटर में। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में मापा जाता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमाइनो अम्ल आवश्यक होते हैं? प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमाइनो एसिड्स आवश्यक होते हैं? यहाँ पे ऑप्शन है दस, पंद्रह, बीस या पच्चीस। यहाँ पे सही आंसर है बीस। प्रोटीन बनाने के लिए बीस प्रकार के अमाइनो अम्ल आवश्यक होते हैं। इन बीस अमाइनो एसिड्स में से दस का संश्लेषण लीवर में होता है और दस के बाकी हम अपने खाने की चीज़ों से प्राप्त करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? प्रोटीन से, वसा से, कार्बोहाइड्रेट से या विटामिन से? यहाँ पे सही आंसर है प्रोटीन से। शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन प्रोटीन से होता है। विकास की अवस्था में शरीर में कई परिवर्तन होते हैं। शरीर में ऊतकों का निरंतर टूट फूट भी होती रहती है। इस टूट फूट में नष्ट ऊतकों की मरम्मत करने में प्रोटीन विशेष प्रकार से सहायक होता है। चलिए दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? ऑप्शन है शरीर का निर्माण करने वाला, ऊर्जा उत्पादक, विनियामक, स्थूलता वर्धक। हमारा सही आंसर है शरीर का निर्माण करने वाला। प्रोटीन को शरीर का निर्माण करने वाला माना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम मूल रूप से क्या है? ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन, लिपिड या अमाइनो अम्ल है। एंड हमारे यहाँ पे सही आंसर है प्रोटीन। एंजाइम्स प्रोटीन से बने होते हैं और यह बायोलॉजिकल सिस्टम में प्रतिक्रियाओं के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। हमारा चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है जीवाणु, डीएनए, एंजाइम या प्रोटीन। सही आंसर है एंजाइम। एंजाइम प्रोटीन से बना तो होता है और यह बायोलॉजिकल सिस्टम में प्रतिक्रियाओं के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फा केराटिन एक प्रोटीन है जो रक्त में उपस्थित है, त्वचा में उपस्थित है, ऊन में उपस्थित है या अंडों में उपस्थित है। यहाँ पे सही आंसर है त्वचा में उपस्थित है। अल्फा केराटिन एक प्रोटीन है जो त्वचा के बाहरी परत में पाया जाता है। त्वचा एक उत्सर्जी अंग के रूप में कार्य करती है। इसमें श्वेत ग्रंथियों के उपस्थित होने के कारण जल में घुलित उत्सर्जी पदार्थों का पसीने के रूप में उत्सर्जन होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन का प्रति सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत होता है चालीस प्रतिशत, पचास पचास प्रतिशत, साठ प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत। यहाँ पे सही आंसर है चालीस प्रतिशत। सोयाबीन एक फसल है जो दलहन की बजाय तिलहन की फसल ज़्यादा मानी जाती है। इसमें हमारा चालीस प्रतिशत प्रोटीन पर अवेलेबल होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? मांस में, दूध में, चावल में या दाल में? यहाँ पे सही आंसर है चावल में। चावल में प्रोटीन मात्रा नहीं पाया जाता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? हमारा ऑप्शन है उड़द, चना, मटर या सोयाबीन। दोस्तों, जैसा कि हम पहले भी इस पर डिस्कस कर चुके हैं, हमारा सही आंसर है सोयाबीन। सबसे अधिक प्रोटीन सोयाबीन में पाया जाता है। सोयाबीन में लगभग 40 परसेंट प्रोटीन पाई जाती है। दोस्तों, हमारा यह वीडियो कैसे लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर हमारा यह वीडियो आपके लिए सहायक है और आपको पसंद आया तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।